Hello friends, Jee Mains 2021 का एक क्वेश्चन है, Greatest Integer Function और मॉडुलस Function का है, ठीक है, जिसमें एक Function दिया हुआ है, इसका आपको डोमेन निकालना है और डोमेन है जैसा कि Function हमारे पास में है f x equal to square root of mod of greatest integer of x minus two divide by mod of greatest integer of x minus three. इसका डोमेन दिया हुआ है minus infinity to a open interval union close interval b to c open interval union close interval four to infinity, यानी डोमेन दे दिया है ए बी सी के टर्म्स में, ठीक है, जिसमें ए से बड़ा बी, बी से बड़ा सी, तो आपको a plus B plus C का वैल्यू बताना है। अब देखो, इस सवाल को सॉल्व करने के लिए आपको Greatest Integer Function का और मॉड का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए। अगर इन दोनों का कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है बच्चों, तो इस क्वेश्चन में आप फंस जाएंगे और गलत आंसर निकल जाएगा। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप करके हम लोग क्वेश्चन को देखते हैं और बहुत ही ईजी तरीके से देखेंगे। और क्वेश्चन को अगर आप एक बार ध्यान से जैसा हम बताएंगे उस तरह से अगर आप सॉल्व कर लेंगे तो आगे इस तरह के क्वेश्चंस में आपको प्रॉब्लम नहीं होगा। तो चलिए क्वेश्चन क्या है, तो सबसे पहले मॉड के अंदर में जो Function है ये क्या करना पड़ता है बच्चों, greater than equal to zero, यानी ये जो Function है आपके पास में mod of greatest integer of x minus two divide by mod of greatest integer of x minus three, इसको क्या कर सकते हैं, greater than equal to zero, ठीक है ना, क्योंकि न्यूमरेटर वाला पार्ट अगर जीरो हो जाएगा तो फिर इक्वल टू जीरो हो जाएगा, बाकी डिनोमिनेटर वाला पार्ट जीरो नहीं होना चाहिए, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब आप ध्यान से देखो, यहाँ पर मैं अगर हम लोग ऐसा एज्यूम कर ले, लेट, यहाँ पर देखो एक factor mod x greatest integer of x, एक ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, तो हम ऐसा कर देते हैं, let greatest integer of x को हमने टी मान लिया, क्या मान लिया, टी। तो आपके पास इक्वेशन बन जाएगा mod of t minus two divide by mod of t minus three greater than equal to zero, ठीक है ना। अब देखो, जब भी हमारे पास में इस तरह का Function होता है तो वेवी कर्व से सॉल्व करते हैं। किससे सॉल्व करते हैं, वेवी कर्व से। तो वेवी कर्व से सॉल्व करने के पहले आपको ध्यान ये देना है कि यहाँ पर मॉड t equal to, यहाँ पर मैं mod t equal to two आएगा और थ्री आएगा, और जब mod t equal to two करोगे तो आपको t का वैल्यू क्या आएगा, प्लस माइनस टू। इसी तरह से mod of two equal to three करेंगे तो t का वैल्यू क्या आएगा, प्लस माइनस थ्री, ठीक है ना, क्योंकि मॉड को ओपन करते हैं और जितने भी रूट्स होते हैं उसको नंबर लाइन में प्लॉट करते हैं। अब ध्यान से देखो तो यहाँ पर मैं आपको आ जाएगा माइनस थ्री, यहाँ पर मैं आ जाएगा माइनस टू, यहाँ पर मैं आएगा टू और यहाँ पर मैं क्या आएगा थ्री। साथ ही एक बात आपको ध्यान ये देना है कि ये जो डिनोमिनेटर के रूट्स है प्लस माइनस थ्री, वो वाले पार्ट पर क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा, उस पर क्या हो जाएगा, ओपन हो जाएगा। तो आपको पता है कि जब भी हम लोग ओपन लिखते हैं तो उसको इस तरह का सर्कल से ये घेरते हैं और क्लोज होता है बच्चों, क्लोज इंटरवल का जो होता है उसको हम लोग डार्क सर्कल से रिप्रेजेंट करते हैं नंबर लाइन में, ठीक है ना, ऐसा आपने वेवी कर्व में पढ़ा होगा। तो यहाँ पर मैं जो डिनोमिनेटर का रूट है थ्री और माइनस थ्री वो ओपन में होगा, तो यहाँ पर इस तरह का सर्कल आ जाएगा, और जो न्यूमरेटर के रूट है जहां पर इक्वल टू जीरो है तो ये वाले क्या हो जाएंगे, क्लोज में आ जाएंगे इस तरह से, अब आपको बारी बारी से साइन स्कीम लेना है, तो साइन स्कीम लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप थ्री से नंबर बढ़ा लेते हो, थ्री से बढ़ा लोगे तो इधर में आपको देख लो, थ्री से बढ़ाकर फोर चूज कर लिया तो mod of four minus two, mod of four minus three positive, यानी इधर में क्या आएगा, प्लस पॉजिटिव। इसी तरह से टू और थ्री के बीच में कोई नंबर लेके देखो, टू पॉइंट फाइव ले लीजिए तो two point five mod minus two यानी पॉजिटिव, और two point five minus three negative, positive by negative क्या हो जाएगा, निगेटिव। इसी तरह से अल्टरनेट चलेगा, प्लस माइनस और प्लस। अब आपको तो greater than equal to zero plus वाला चाहिए, तो प्लस वाला कौन सा हो जाएगा, प्लस वाला आपको हो जाएगा यहाँ पर मैं ध्यान से देखो, ये वाला minus infinity to minus three, minus three पर ये वाला है ओपन, तो माइनस थ्री पर ओपन हो गया। यूनियन, यूनियन यहाँ पर प्लस वाला, प्लस वाला में दोनों माइनस टू और two close, close interval minus two to two close interval union, फिर इसी तरह से जो थ्री से इन्फिनिटी जा रहा है ये वाला पार्ट थ्री से इन्फिनिटी यानी, और थ्री पर कैसा इंटरवल है, ओपन इंटरवल, यानी open interval three to infinity. My dear friend, ये अभी आंसर मेरा नहीं आया क्योंकि आप आंसर में देखो आपका ये किसका आया, mod x greatest integer of x का इंटरवल है, यानी ये जो इंटरवल है ये किसका है, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स का। अभी आपको एक्स का इंटरवल लाना है, अभी किसमें कन्वर्ट करना है, एक्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है ना। तो बारी बारी से हम लोग ऐसा देखते हैं। चलिए अब हम ऐसा करते हैं, यहाँ पर मैं अगर फर्स्ट वाले पार्ट को लेके तो आप लिखोगे कि greatest integer of x less than minus three, greatest integer of x क्या है, माइनस थ्री से छोटा है। यूनियन, यूनियन यहाँ पर मैं आ जाएगा minus two close interval greatest integer of x close than equal to two. इसी तरह से यूनियन यहाँ पर थ्री से बड़ा होगा कौन, ग्रेटेस्ट इंटीजर ऑफ एक्स, यानी greatest integer of x greater than three. अब आपको ध्यान ये रखना है कि जब भी ग्रेटेस्ट इंटीजर का प्रॉब्लम हम लोग लिखते हैं तो क्या करते हैं, उसको भी नंबर लाइन में बारी बारी से प्लॉट करेंगे। पहला पार्ट को देखिए, greatest integer of x less than minus three, तो माइनस थ्री को इस तरह से प्लॉट कर दो, ठीक है, और माइनस थ्री के आगे वाला इंटीजर को भी लीजिए और माइनस थ्री के पीछे वाला इंटीजर, तो माइनस थ्री के आगे कौन सा इंटरवल हो, इंटीजर होगा माइनस टू, और इधर में कौन सा इंटीजर आएगा माइनस फोर। अब आपको बोल रहा है greatest integer of x minus three से छोटा, तो माइनस थ्री से छोटा यानी कौन सा वाला हो जाएगा आपके पास में, हो जाएगा माइनस थ्री से छोटा जो होगा, तो उस केस में आपके पास में कहाँ से चलेगा, यहाँ से चलेगा। तो आप इसका, इसके हिसाब से अगर greatest integer of x less than minus three लिखोगे तो इसका जो x का इंटरवल आ जाएगा that will be x less than minus three.
क्योंकि माइनस थ्री से आप कोई भी जस्ट छोटा नंबर लिखेंगे तो आप माइनस थ्री से जस्ट छोटा लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री पॉइंट फोर, और माइनस थ्री पॉइंट फोर का इंटीजर कितना आएगा, माइनस फोर, तो माइनस फोर आपको चाहिए। इसी तरह से अगर आप यहाँ पर मैं माइनस थ्री से छोटा माइनस फोर भी लिखेंगे तो माइनस फोर का इंटीजर कितना आएगा, Greatest Integer माइनस फोर। तो यहाँ पर मैं अल्टीमेटली एक्स का इंटरवल हो जाएगा माइनस थ्री से छोटा, यानी ये वाला हो जाएगा, और माइनस थ्री पर ओपन होगा, क्योंकि अगर माइनस थ्री पर क्लोज कर दिया तो Greatest Integer ऑफ एक्स का वैल्यू माइनस थ्री हो जाएगा, और हमें माइनस थ्री से छोटा चाहिए, यानी पहला पार्ट में एक्स का इंटरवल क्या होगा, लेस देन माइनस थ्री। इसी तरह से दूसरा इंटरवल में क्या है आपके पास में माइनस टू से टू के बीच में है, यानी इंटीजर का वैल्यू माइनस टू से टू के बीच में है, तो माइनस टू से टू के बीच में तो आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मैं इस तरह से देखिए, अगर यहाँ पर मैं हम लोग माइनस टू से कोई छोटा नंबर लेते हैं तो उसका Greatest Integer आ जाएगा माइनस थ्री, लेकिन आपको माइनस टू से बड़ा इक्वल चाहिए और टू से छोटा इक्वल, तो टू से छोटा छोटा इक्वल कहां तक चलेगा, तीन तक, इस तरह से। तो यहाँ पर माइनस टू पर क्लोज हो जाएगा, थ्री पर क्या हो जाएगा, ओपन। क्यों? क्योंकि थ्री से जस्ट छोटा नंबर लेंगे तो उसका Greatest Integer क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं एक्स का इंटरवल हो जाएगा एक्स बिलोंग्स टू, ठीक है ना, close interval minus two to close interval minus two to three open interval, ठीक है। दूसरा पार्ट का ये आ गया, और तीसरा पार्ट में Greatest Integer ऑफ एक्स क्या है, तीन से बड़ा है, तो Greatest Integer ऑफ एक्स अगर तीन से बड़ा होगा यानी क्या हो जाएगा, इफेक्टिवली चार से स्टार्ट होगा Greatest Integer ऑफ एक्स, तो Greatest Integer ऑफ एक्स चार से होगा तो इसका आंसर हो जाएगा x greater than equal to four, x greater than equal to क्या हो जाएगा फोर, और ऑलरेडी यहाँ दिया हुआ भी है लास्ट वाला इंटरवल फोर टू इंफिनिटी। तो आपके पास में इसका जो फाइनल एक्स का इंटरवल होगा बच्चों वो क्या होगा, आप ध्यान से देखिए, फाइनल जो हमारे पास में एक्स का इंटरवल होगा x less than minus three union close interval minus two to three union four to infinity. तो हमारे पास फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, final answer x belongs to यहाँ पर मैं minus infinity to minus three, minus infinity to minus three या माइनस थ्री ओपन है, माइनस थ्री ओपन है तो यहाँ पर माइनस थ्री ओपन हो गया, यूनियन यहाँ पर मैं यहाँ पर कितना होगा minus two close interval to three open interval, close minus two close interval to three open interval union यहाँ पर मैं ऑलरेडी आ गया हमारे पास close interval four to infinity, close interval four to infinity, close interval four to infinity. अब आपके पास में यही चीज दिया हुआ है, ऑप्शन में क्या दिया हुआ है, minus infinity to a, close interval b to c, union four to infinity. तो आप बारी बारी से कंपेयर कर लीजिए, तो ये वाला वैल्यू क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ये वाला वैल्यू बी हो जाएगा, और ये वाला वैल्यू क्या हो जाएगा, सी, यानी a equal to minus three, b equal to minus two और सी इक्वल टू कितना हो गया थ्री। तो तीनों का सम पूछ रहा है आपको, आपको क्या पूछा था, तीनों का सम पूछा था my dear friend, यानी a plus b plus c, और इसका आंसर हो जाएगा माइनस थ्री और थ्री क्लोज, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा effectively equal to minus two. और कौन सा ऑप्शन है हमारे पास में, यानी जो थर्ड ऑप्शन है, ठीक है, थर्ड ऑप्शन कितना है, minus two will be the correct answer, third option minus two will be the correct answer. तो ये रहा इस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन। इसमें बेसिकली हम लोग ने क्या किया, ग्रेटेस्ट इंटीजर को तोड़ा, मॉड को तोड़ा, और उसके बाद में नंबर लाइन में प्लॉट करते हुए केयरफुली इस क्वेश्चन को करना है और इस तरह से आंसर आपको आएगा। इस क्वेश्चन का आंसर आ गया थर्ड ऑप्शन, जो फाइनल आंसर है a plus b plus c, इसका वैल्यू माइनस टू है, third option is the correct answer.